नमस्कार, मैं अवनीश और आप देख रहे हैं the Lokniti. आइए आज हम आपको बताते हैं मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कही जाने वाली और मध्य प्रदेश में पूजे जाने वाली नर्मदा नदी के वर्तमान हालातों एवं उसमें हो रहे प्रदूषण के बारे में। अमरकंटक से निकलने वाली नर्मदा नदी को निर्बुदा के नाम से भी जाना जाता है और साथ में रेवा नाम से भी जाना जाता है। यह नदी मध्य प्रदेश और गुजरात के बीच बहती है और कई मायनों में यह नदी मध्य प्रदेश और गुजरात के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। वैसे गंगा के समान नर्मदा भी हिंदुओं के लिए शुद्ध और पवित्र नदी मानी जाती है। हिंदू धर्म मान्यताओं के अनुसार सात पवित्र नदियों की भांति नर्मदा को भी पवित्र नदियों में से एक माना गया है। नर्मदा में बहने वाली पानी का संतावन फीसदी उपयोग मध्य प्रदेश करता है। आइए जानते हैं नर्मदा में आए विकारों के बारे में। प्रदूषण का पर्याय बन चुकी है नर्मदा। नर्मदा सेवा यात्रा के दौरान नर्मदा संरक्षण के दावे तो किए गए, मगर इसकी वास्तविकता तो कुछ अलग ही राग अलापती है, क्योंकि जल प्रदूषण के कारण नर्मदा में रहने वाली अट्ठाईस जलीय प्रजातियों का अस्तित्व लगभग समाप्त हो चुका है। नर्मदा नदी के तट पर चल रहे तमाम तरह के व्यवसाय, जिसके कारण नर्मदा का जल प्रदूषित हो रहा है। आखिर क्या है प्रदूषण का कारण? आपको बता दें कि पचास शहरों का दूषित पानी नर्मदा नदी में मिलता है, जिसे रोकने के लिए सरकार वर्तमान में किसी भी तरह की कोई मुहिम छेड़ती दिखाई नहीं दे रही है। नर्मदा में गंदे नालों के पानी का गिरना लगातार जारी है। इसमें प्रदूषण का आलम तो यह है कि शुद्ध नदियों को मिलने वाला स्वच्छता ग्रेड में नर्मदा ए ग्रेड से बी ग्रेड में खिसक गई है। आइए जानते हैं कि नर्मदा में प्रदूषण कम करने के लिए मध्य प्रदेश सरकार क्या कदम उठा रही है। चलिए आपको दो हज़ार बारह से लेकर अभी तक यानी कि दो हज़ार बीस तक सभी कामों और तरीकों के बारे में बताते हैं। मध्य प्रदेश सरकार किसी भी नए कारखाने के प्रसंस्करण चमड़े या लाठर उत्पादों, विनिर्माण एसिड और शराब, ऐसी कोई भी वस्तु जो नदी में अपशिष्ट या अपशिष्ट को छोड़ती हो, ऐसे कारखानों को अनुमति नहीं देने का निर्णय लिया था। प्रदूषण को कम करने के लिए सरकार ने यह भी फैसला लिया था कि नर्मदा घाट के पाँच किलोमीटर की दूरी के भीतर तक लाशों का जलाना प्रतिबंधित कर दिया गया था। तब के शहरी विकास मंत्री बाबूलाल गौर ने कहा था कि हम नर्मदा को दूसरी गंगा नहीं बनने देंगे, जिसके लिए क्लीन नर्मदा ड्राइव बनाया जाएगा, जिसे दो चरणों में पूरा कर लिया जाएगा, जिसमें दस साल और एक हज़ार करोड़ का खर्च सरकार वहन करेगी। उस वक्त यह कहा था कि यह नदी दस प्रतिशत ही प्रदूषित है, मगर क्या वास्तविक तौर पर यह सही था? अब जरा दो हज़ार तेरह की इकोनॉमिक टाइम्स में छपी एक ऐसी रिपोर्ट को समझिए। Bureau of Indian Standard Board में नर्मदा के पानी को भी कैटेगरी बी कैटेगरी में रखा गया था। कंट्रोल बोर्ड ने नर्मदा के पानी को सी कैटेगरी में भी रखा था। तब से लेकर आज तक होशंगाबाद में नर्मदा की स्थिति जस की तस बनी हुई है। फिर क्लीन नर्मदा ड्राइव का क्या हुआ, यह समझ से परे है। आइए अब जानते हैं उस समय की Shivraj सरकार में नर्मदा शुद्धिकरण को लेकर किए गए फैसले।
पांच माह तक नर्मदा शुद्धिकरण के लिए जागरूकता अभियान चलाया गया था, जिसे नर्मदा सेवा यात्रा का नाम दिया गया था। साथ ही नर्मदा सेवा समिति का भी गठन किया गया था और काफी आलोचना के बाद नर्मदा किनारे हो रहे गैरकानूनी रेत खनन पर रोक भी लगाई गई थी। आपको बता दें कि ऐसा सब कुछ दो हज़ार सत्रह में हुआ था। अब दो हज़ार अठारह में दिग्विजय सिंह का अपने नर्मदा परिक्रमा के दौरान कही गई बातों को पढ़िए। बहुत आक्रामक तरीके से नर्मदा घाट के किनारे रेत खनन हो रहा है, जिससे नर्मदा का पानी भी दूषित हो रहा है। तो क्या फैसले सिर्फ जनता को दिखाने सुनाने के लिए जाते हैं? क्योंकि अगर दो हज़ार सत्रह में ही रेत खनन पर रोक लगा दी गई थी तो फिर दो हज़ार अठारह में ऐसा कैसे हो सकता है? आइए अब जानते हैं नर्मदा नदी के मौजूदा हालात के बारे में। नर्मदा के घाटों पर रेत खनन तथा भूमाफियों का विसर्जन लगातार जारी है। मौजूदा समय में भी प्रदूषण का आलम कम नहीं हुआ है। आज भी सीवेज का पानी लगातार रूप से नर्मदा में गिर रहा है। क्या है मंत्री सुरेंद्र सिंह बघेल की तैयारी? हाल ही में चंदनखेड़ी में एक एक पॉइंट पाँच आठ करोड़ रुपए की लागत से होने वाले विकास कार्यों का उन्होंने लोकार्पण किया है। साथ ही गत वर्ष उन्होंने रबी सीजन चार पॉइंट दो आठ लाख हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध करवाया है। ऐसे कुछ काम हैं जो इन्होंने किया तो है, मगर मंत्री जी से सिर्फ एक सवाल, गैरकानूनी रेत माफियाओं प्रदूषण पर कब होगा, क्योंकि नर्मदा का पानी पीने लायक नहीं है। स्वास्थ्य के लिए सिर्फ इतना ही। आज तक के लिए मुझे यानी अवनीश को दीजिए इजाज़त और इसी तरह की खोजी पत्रकारिता देखने के लिए जुड़े रहिए the Lokniti के साथ।